अस्सलाम वालेकुम, मैं homeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन phytolacca decandra है। एक बहुत बड़ी मेडिसिन है और आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी। इस दवा का ख़ास असर या इस दवा में जो ख़ास रुझान पाया जाता है वो हमारे शोल्डर और बाजुओं के मसल्स के ऊपर है। इस दवा को ग्लैंडुलर और रूमेटिक रेमेडी कहा जाता है। इस दवा की बहुत सारी अलामत जो हैं, rheumatism के हवाले से बात कर रही हूँ, ब्राइनिया और रस्टॉक्स से मिलती हैं। लिहाजा जब कभी ब्राइनिया और रस्टॉक्स अपनी अलामत के बावजूद काम ना करें तो वहाँ पर हम phytolacca को इस्तेमाल करवाते हैं। इसके अलावा इस दवा में tonsils के हवाले से और फ़ीमेल्स के breast के हवाले से बड़ी ही नुमायाँ अलामत मिलती हैं और क्लिनिकली इस दवा का जो ख़ास इस्तेमाल है वो tonsils के हवाले से और फ़ीमेल्स के breast के हवाले से किया जाता है। इस दवा में फ़ीमेल्स के breast में, यूट्रस में और फ़ीमेल्स के जो ग्लैंड हैं जैसे कि ओवरीज़ वगैरह हैं, इनमें कैंसर का रुझान पाया जाता है। यहाँ मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ कि phytolacca decandra और phytolacca berry दो मुख्तलिफ़ अद्वियात हैं। phytolacca berry जो है वो phytolacca decandra से थोड़ा मुख्तलिफ़ है, वो phytolacca berries से बनाई गई है और उस दवा की वजह शोहरत जो है वो वज़न कम करने के हवाले से है और तमाम होम्योपैथ डॉक्टर phytolacca berry को वज़न कम करने के लिए इस्तेमाल करवाते हैं। लेकिन जहाँ कहीं आपको सिर्फ phytolacca मिले लिखा हुआ तो उससे हमेशा मुराद phytolacca decandra लिया जाता है। इन दो अद्वियात में फ़र्क करना बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों ने phytolacca berry का नाम बहुत ज़्यादा सुना है, बड़े बड़े इश्तहारात आप लोगों ने देखे हैं वज़न कम करने के हवाले से, उसकी बहुत वजह शोहरत है। वो वज़न कम करती है या नहीं करती, लेकिन उसकी शोहरत जो है वज़न कम करने के हवाले से है। तो आज मैं जिस दवा पे लेक्चर करने जा रही हूँ वो phytolacca decandra है और इस दवा की वजह शोहरत जो है वो हमारे tonsils और फ़ीमेल्स के breast के हवाले से है। breast की बहुत ज़्यादा इलामात जो हैं वो हमें इस दवा में मिलती हैं।
और जिस तरह ब्राइनिया को इस्तेमाल किया जाता है ब्रेस्ट में, ब्रेस्ट के मसाइल में बेलाडोना को इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल इसी तरह PHYTOLACA को किया जाता है। और मैं आपको बता रही हूँ कि PHYTOLACA का जो मेन फोकस है, जो मेन असर है, वो हमारे टॉन्सिल और हमारे हलक के ऊपर और हमारे फीमेल्स के ब्रेस्ट के ऊपर है। तो मैं आपको क्लिनिकली ब्रेस्ट के हवाले से और tonsils के हवाले से ही मैं आपको सिम्टम दूंगी कि PHYTOLACA में हलक के हवाले से हमारे पास क्या इलामात आती हैं और ब्रेस्ट के हवाले से क्या इलामात आती हैं। तो जिस चीज़ के ऊपर ये क्लिनिकली फोकस करती है मैं उसी को बयान करूँगी। तो ब्रेस्ट के हवाले से, फीमेल्स के ब्रेस्ट के हवाले से इस दवा में बहुत ही नुमाया और करेक्टरिस्टिक सिम्टम मिलते हैं। ब्रेस्ट जो हैं हैवी होते हैं, पत्थर की तरह होते हैं, सख्त होते हैं, सूजे हुए होते हैं, मैस्टाइटिस पाया जाता है, breastcancer पाया जाता है, ब्रेस्ट में ट्यूमर्स पाए जाते हैं, हार्ड नोड्स पाए जाते हैं, abscess पाए जाते हैं, nipples में क्रैक पाए जाते हैं, छोटे छोटे ज़ख़म पाए जाते हैं। लिहाजा जब बच्चा माँ का दूध पीता है तो दर्द जो है वो पूरे जिस्म में फैल जाती है। लिहाजा जहाँ कहीं आपको क्रैक्स निप्पल मिलते हैं या निप्पल में अल्सर मिलते हैं, वहाँ आपने इस दवा को नहीं भूलना। फिर ब्रेस्ट जो हैं इंतहाई सेंसिटिव होते हैं, छूने से बहुत ज़्यादा हसास होते हैं और ब्रेस्ट जो है एनलार्ज करते हैं या उनकी कोई भी ख़राबी पाई जा रही है, वहाँ पर साथ में जो बगलों के गदूद हैं वो भी स्वेल कर जाते हैं। हैज़ के दौरान और हैज़ से पहले ब्रेस्ट जो हैं वो टेंडर हो जाते हैं और सोर हो जाते हैं। टेंडर कहते हैं दुखना और सोर भी दुखन के मायनों में आता है कि जब आप किसी चीज़ को टच करते हो, टच करने से भी आपको दुखन हो तो उसका मतलब वो टेंडर हो गए हैं, बहुत ज़्यादा दुखन उनमें पाई जा रही है। तो पीरियड से पहले और पीरियड्स के दौरान ब्रेस्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा टेंडर हो जाते हैं, सोर हो जाते हैं और हाथों से अगर उनको दबाया जाए तो ब्रेस्ट की जो पेन है उसमें कमी आ जाती है। तो फीमेल्स में ख़ास तौर पर ब्रेस्ट के हवाले से जब गिल्टियाँ पाई जाएं, जब उनमें कैंसर का रुझान पाया जाए, जब उनमें कैंसर पाया जाए, बड़ी बड़ी अंडे के साइज़ की गिल्टियाँ पाई जाएं तो वहाँ पर, या ट्यूमर पाए जाएं तो वहाँ पर हम PHYTOLACA DECANDRA को इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह इस दवा का हमारे हलक के ऊपर बहुत ज़्यादा असर है। सोर थ्रोट इसमें पाया जाता है, खुन्नाक पाया जाता है और ख़ास तौर पर जो राइट साइडेड है गले की, वो बहुत ज़्यादा इसमें नुमाया तौर पर मुतासर होती है।
और इस दवा का जो करेक्टरिस्टिक है गले के हवाले से, हलक के हवाले से, tonsils के हवाले से, सोर थ्रोट के हवाले से, डिप्थीरिया के हवाले से, हलक जो है वो खुरदरा है, रफ़ है, तंग है, निगलना मुश्किल है, आ, कोई भी चीज़ जो है वो निगल नहीं पा रहा है, tonsils जो हैं बहुत ज़्यादा स्वेल किए हुए हैं, सूजे हुए हैं, एक करेक्टरिस्टिक आपको साथ में लाजमी मिलेगा जो इस बात की तरफ इंडिकेट करेगा कि आंखें बंद कर कर आप PHYTOLACA का इस्तेमाल कर लीजिए। और वो करेक्टरिस्टिक क्या है कि मरीज़ के हलक की तमाम अलामात को ठंडा पानी, ठंडे मशरूबात से आराम आता है, और जब वो गर्म पानी या गर्म मशरूब का इस्तेमाल करता है या सिर्फ खाली निगलता है, खाली निगलने से मतलब यह है कि आप सिर्फ अपनी थूक ही निगलते हैं या बग़ैर किसी के कोई चीज़ खाए भी आप निगलने के अमल को दोहराते हैं, तो पेशेंट की हलक की तमाम की तमाम अलामात जो हैं वो बढ़ जाती <coughs> बढ़ जाती हैं। तो हलक के हवाले से, tonsils के हवाले से, डिप्थीरिया के हवाले से, सोर थ्रोट के हवाले से, हलक की कोई भी कंडीशन आपके सामने आ रही है, रफ़ आ रहा है, खुरदरा आ रहा है, गर्म आ रहा है, दर्दें कान की तरफ जा रही हैं, दोनों कानों की तरफ आपकी दर्दें जो हैं वो फैल रही हैं, हलक की तकलीफ़ की वजह से मरीज़ गर्म चीज़ के अलावा कोई चीज़ निगल नहीं पा रहा है, तो आपको एक स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन जो है वो मिलेगा। वो वही जो मैंने आपको बताया कि ठंडी चीज़ों से, ठंडे मशरूबात से पेशेंट अपने आप को पुरसकून महसूस करता है, और जहाँ गर्म चीज़ों का, गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करेगा, गर्म चीज़ों से मुराद गर्म पानी का इस्तेमाल करेगा, गर्म चाय का, गर्म कॉफ़ी का इस्तेमाल करेगा, तो पेशेंट जो है उसकी अलामात में ज़्यादती हो जाएगी। इसी तरह ग्लैंड्स के हवाले से जिस तरह मैंने आपको कहा कि tonsils के ऊपर इसका बहुत असर है, फीमेल के breast के ऊपर बहुत असर है, तो दूसरे ग्लैंड्स के ऊपर भी, हमारी बॉडी के जो ग्लैंड हैं उन पर भी इसका असर है कि ग्लैंडुलर सिस्टम जो हमारा है वो तमाम का तमाम PHYTOLACA के दायरे में आता है। लिहाजा जो ग्लैंड हैं इसमें स्वेल कर जाते हैं। अब वो कोई भी आपके जिस्म के ग्लैंड्स हैं, अब वो टेस्टिकल्स भी हो सकते हैं, वो आपकी breast भी हो सकती है, वो ओवरीज भी हो सकते हैं, वो गर्दन के ग्लैंड्स हो सकते हैं, वो आपके बगल के ग्लैंड हो सकते हैं, जहाँ कहीं भी आपके ग्लैंड्स पाए जा रहे हैं वो स्वेल कर सकते हैं, इंड्यूरेशन हो सकती है यानी उनमें सख्ती पाई जा सकती है, बर्निंग पेन्स उनमें हो सकती हैं, फोड़े बन सकते हैं, सख्ती पाई जा सकती है और पुरदर्द हो सकते हैं और अपने साइज़ में बड़े हो सकते हैं। और इन इन तमाम बातों के साथ जो चीज़ पाई जाएगी वो ये कि तमाम की तमाम अलामात रात के वक्त बढ़ जाएंगी। लिहाजा ग्लैंड्स के हवाले से भी अगर आपको प्रॉब्लम्स मिलती हैं तो आपने PHYTOLACA को नहीं भूलना है।
याद रखिए, क्लिनिकली phytolacca जो है वो दो तीन चीज़ों के ऊपर फोकस करती है। एक आपके खलक की तकलीफ़ है, दूसरे आपके फ़ीमेल के ब्रेस्ट के हवाले से, तीसरे आपके ग्लैंड्स के हवाले से, और चौथे जो मैंने आपको शुरू में कहा कि ये एक रूमेटिक रेमेडी है और इसमें जितनी भी अलामत हैं वो ब्राइनिया और स्टॉक्स की तरह हैं। जहाँ ब्राइनिया और स्टॉक्स फाका देने में नाकाम होती हैं वहाँ phytolacca को इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एक दो और इसके करेक्टरिस्टिक सिम्टम हैं, वो ये कि इस दवा में शदीद वॉमिटिंग पाई जाती है। इतनी शदीद वॉमिटिंग पाई जाती है कि मरीज़ मरने की ख्वाहिश करता है कि मर कर इस मर्ज़ से, यानी जो वॉमिटिंग का मर्ज़ है उससे इसको निजात मिल जाए। तो जहाँ वायलेंट वॉमिटिंग पाई जाएगी, जहाँ मरीज़ मरने की ख्वाहिश करे कि उल्टियाँ कर कर के वो बेहाल हो गया है और उसे एक पल चैन नहीं आ रहा, कहीं किसी पहलू वो अपने आप को पुरसकून अपने अपने लिए सुकून नहीं तलाश कर पाता है और वो वहाँ मरने की <coughs> ख्वाहिश करता है कि मैं मर जाऊँ तो बेहतर है, मुझे इस मर्ज़ से निजात मिले, तो वहाँ उस वायलेंट वॉमिटिंग के लिए phytolacca का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इस दवा में mumps भी पाए जाते हैं और दांत निकालने के ज़माने में बच्चों के हवाले से जो एक मेन करेक्टरिस्टिक पाया जाता है वो ये कि बच्चों के अंदर दांत निकलने के ज़माने में अपने दांतों को या अपने मसूरों को ज़ोर से दबाने की शदीद नाकाबिले बर्दाश्त ऐसी ख्वाहिश जिस पर काबू ना पाया जा सके, ना रुकने वाली ख्वाहिश पाई जाती है कि वो अपने दांतों को या अपने मसूरों को ज़ोर से दबाता है। ये है phytolacca decandra और क्लिनिकली हम इस दवा का इस्तेमाल इसी तरह इसीलिए करते हैं। वैसे तो ये एक बहुत बड़ी मेडिसिन है, अगर आप इसको पढ़ कर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें बहुत सारी अलामात पाई जाती हैं। हमारे आलमोस्ट तमाम के तमाम जो सिस्टम है वो इस दवा के दायरे कार में आते हैं, लेकिन मैंने आपको इस दवा का क्लिनिकल यूज़ बताया है कि क्लिनिकली हम इस दवा को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। पोटेंसी जो इस दवा की इस्तेमाल होती है वो आप मदर टिंचर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप जो है इस दवा को 200 में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, 30 में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और जहाँ ब्रेस्ट के हवाले से गिल्टियाँ या ट्यूमर पाई जाए वहाँ आप इसको सीएम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। तो ये है आज की हमारी मेडिसिन phytolacca decandra। फिर से दोहरा दूँ तो कि याद रखिए, phytolacca berry और phytolacca decandra दो मुख्तलिफ़ अद्वियात हैं। एक की शोहरत जो है वो मोटापे के हवाले से है और दूसरी ग्लैंड्स के हवाले से, tonsils के हवाले से और फीमेल की ब्रेस्ट के हवाले से शोहरत रखती है। शुक्रिया।